नमस्कार मैं सुनिया शर्मा और आप देख रहे हैं लोकल न्यूज ओफ इंडिया गाउं की गुंच दिली तक जैसा कि आप सभी जानते हैं इस करोना मामारी ने हम सब को जंजोर के रखा हुआ है करोना मामारी की पहली लहर में भी हमने कितने परीजनों को खोया है इसी प्रकार अभी दूसरी चल रही है हाला कि अभी रेट कम है करोना की positivity rate कम है recovery rate जादा है लेकिन विशशग्यों का मानना है कि इसकी तीसरी लहर आने की बही संभावना है तो ऐसे में इस मामारी से बचने का हमारे पास क्या इलाज है ऐसे में हमारे पास एक मात सारा है वैक्सीन और वैक्सीन को लेकर इतनी अफवाएं हैं कि लोग उसको लेने से जिजक रहे हैं उनके मन में डर हैं, बैबीत हैं तो ऐसे में हमारा काम है आप लोगों को जागरूप करना तो इसलिक उन्हीं अफगाहों पर हम लोगों ने रिसर्च किया है कि क्या वे तथ्य सच हैं और आप लोगों के लिए जानकारी कटी की है ताकि आप लोगों के मन के डर को हम निकाल सबी तो कुछ लोगों का मानना है कि उनको एक बार करोना हो चुका है तो अब उनको वेक्सिनेशन के जुरत नहीं तो ये उनका मानना गलत है क्योंकि अभी तक डॉक्टरों का मानना ये है कि विशेशग्यों को भी नहीं मालूम कि एक बार आपको संक्रमन हो चुका है तो आप कितने दिन दुबारा संक्रमन स सुरक्षित रह सकते हैं तो ऐसे में आपको टिका करन की आवशकता है दूसरा लोग ही कहते हैं कि अब मैंने टिका करन करवा लिया है और अब मुझे करोना नहीं होगा चाहे मैं बिना मास्क के जाओं या मैं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करूं ना करूं तो यह तथे भी गलत है क्योंकि आपका टिका करन हो गया है लेकिन उस टिका करन प्रक्रिया को हूने में कम से कम दो से तीन हफ्ते का समय लगता है तो ऐसे में अगर दो से तीन सब्ता के अंतराल में आप किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आते हैं तो आपको दुबारा संक्रमन का खत इसका कुछ दुष्प्रभाव हो सकता है, जैसे मासिक धर्म या गर्भा वस्तामे परेशानी तो विशेषग्यों का मानना है कि गर्भा वस्तावा मासिब धर्म से टीका करण का कोई संबन नहीं है, वैक्सीन और नूप्ति की जाती है उसके दुष्प्रभाव की जो है सिर् कि आप अपनी देनिक शराब की सिफारिश कर सकते हैं लेकिन अत्यतिक शराब पीने से आपकी रक्षा प्रणाली को घानी हो सकती है इसलिए कम से कम टिका करन के बाद एक सब्सक्राइब का आपको इन सब चीजों से फरेज रखना चलिए तो एक सवाल ये भी है कि का टिका कर इंडिया वो सभी वर्गों के लिए केवल मुस्लिम वर्ग के लिए नहीं 18 प्लस जितने भी लोग हैं उन सब को टिका लगाया जाएगा ये हमारी सुरक्षा हेत्तु है ना कि कि किसी वर्ग हेत्तु साजिश तो मेरी आप लोगों से यही दर्भवास है कि अभवाहों से ब झाल